पवित्रा को याद आया अपना पुराना प्यार क्या बता रही है वो कवीता कौशिक को बताएंगे इस वीडियो में हेलो दसस लीसा गंगानियर भाई पवित्रा पुनिया आजकल घर में बिलकुल अकेली हो गई है एजास खान जुन से कभी प्यार जता रहे थे उन्होंने भी छोड़ दिया है पवित्रा को अकेला ऐसे में पवित्रा को अपना पुराना प्यार याद आ रहा है और उसके बारे में कवीता कौशिक को बताते हुए नजर आई पवित्रा हम आपको बता दे कि पवित्रा क्या बता रही थी कविता कौशक को तो भी ये बता रही थी कि 2015 में उनकी हुई थी किसी सगाई ऐसे में वो लड़का उनको बहुत पसंद था आज भी कई न कई वो से रोज मिस करती है और साथ ही ये भी बता रही थी कि किस तरीके से उस लड़के ने उनका ध्यान रखा है जी है वो बता रही थी तीन साल तक जो ये सगाई चली थी उसमें चाहे कुछ भी हो जाए ये आज तक कभी भी मुझे खुद से दर्वाजा खोलने नहीं दिया है हमेशा वो यही कहता था अगर मैं दर्वाजा खोलने भी जाती थी तो वो यही कहता था कि रुक जाओ और मुझको पीछे कर देता था और फिर दर्वाजा खोलता था मेरे लिए तो भाई ये कहानी बता यह थोड़ा सा unfair हो जाएगा उसके लिए अगर उसे पता चलता है कि आप अब घर के अंदर किसी और से close हो रही है किसी और से equation मनाने ही कोशिश करी है तो पवित्रा इस पर कहते हैं कि पर अब हम लोग साथ तो नहीं है मैं आज भी उसे याद करती हूं लेकिन अब क्या मतलब है उसने तो साफ बोल दिया था कि वो किसी से शादी नहीं करेगा अगर मैं नहीं मिली उसे तो लेकिन अब मैं शायद उसके पास वापस ना जा सकूं तो वही आपका क्या कहना है पवित्रा कि इस पुरारे प्यार के बारे में लिखकर बता सकते हैं कॉमें सेक्शन में एक्सक्लिजिव खबर में आप तक पहुचाते रहेंगे